जब भी हम बात करते हैं Goal of IATF की तो हम बात कर रहे होते हैं QMS के development की development of QMS for what? किस चीज के लिए QMS का development करना है? QMS का development करना है defect prevent करने के लिए, defect को कम करने के लिए, defect को रोकने के लिए याद रखिए word है prevent, रोकना है, होने के पहले ही रोकना है इसके बाद reduction of variation and west in supply chain, चाहे आप tier 2 के supplier हो या tier 1 या OEM हो, आपको पूरी supply chain में variation को reduce करना है याने six sigma की बात होती है, आपको variation के साथ-साथ west को भी reduce करना है याने lean की बात होती है, और इसके बाद continual improvement की बात होती है इन तीन goals को हमेशे ध्यान में रखे, आपड़े आसानी से IATF को समझ जाएंगे